Rupesh सिंह हत्याकांड हर रोज एक नया मोड़ ले रहा है। कल ही ऋतुराज की पत्नी ने उनके साथ हुए अभद्रता की बात की थी और आज अब Rupesh की पत्नी ये कह रही हैं कि उन्हें यकीन नहीं है पुलिस के जांच पे। नमस्कार, मैं हूं हर्षिता सिंह और आप देख रहे हैं LIVE BIHAR. Rupesh हत्याकांड को सुलझाने की कोशिश पुलिस तो कर रही है, लेकिन उनके दावे झूठे आ रहे हैं। पुलिस का कहना हर कोई मान नहीं रहा क्योंकि किसी को यकीन ही नहीं है पुलिस की बातों पे। जी हाँ, ऐसा लग रहा है कि पुलिस बस मानो ये केस सुलझाने की कोशिश सिर्फ इसलिए कर रही है क्योंकि उन पे प्रेशर है, इसलिए नहीं क्योंकि उन्हें असल अपराधी को जानना है। पुलिस बस दिखावा कर रही है कि वो अपना काम कर रही है, लेकिन ये बिल्कुल भी गलत बात है कि किसी और को पकड़ के जेल में डालना सिर्फ और सिर्फ एक केस को सॉल्व करने के चक्कर में। जी हाँ, कुछ ऐसा ही हो रहा है इस बार। इस बार ये भी कहा, अब Rupesh की बीबी ही कह रही हैं कि उन्हें पुलिस की जांच पे बिल्कुल भी यकीन नहीं है, रोड रेज वाला मामला बिल्कुल भी यकीन करने लायक नहीं है। और उतना ही नहीं, उनके भाई भी यही कह रहे हैं कि रोड रेज वाला मामला गलत है। उनके भाई भी ये कह रहे हैं कि रोड रेज वाला मामला बिल्कुल भी गलत है, उन्हें ये इस बात पे बिल्कुल भी यकीन नहीं है। तो अब बात ये है कि पुलिस क्यों ऐसा कर रही है? क्या सिर्फ ऊपर बैठे अधिकारियों को खुश करने के लिए या फिर सरकार सिर्फ अपने ऊपर से केस सॉल्व कराने का टैग लगाना चाहती है? आइए देखिए क्या है पूरी बात। राजधानी पटना के बहुचर्चित Rupesh सिंह हत्याकांड में कथित खुलासे के बाद पुलिस की कार्यशैली, सबूतों, दावों और कथित मुख्य अपराधी ऋतुराज के कबूलनामे पर सवाल उठ रहे हैं। Rupesh सिंह की पत्नी नीतू सिंह ने रविवार को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलकर असली गुनहगार को गिरफ्तार करने की मांग की है। उन्होंने सीएम से ये भी कहा है कि रोड रेज की बात पर उन्हें बिल्कुल भी यकीन नहीं है। यह हत्याकांड के पीछे जरूर कोई बड़ी साजिश है। पटना में सीएम ने उनके आवास पर मुलाकात के दौरान राज्य के डीजीपी एसके सिंघल और Rupesh हत्याकांड का कथित तौर पर खुलासा करने वाले पटना के एसएसपी उपेंद्र शर्मा की मौजूद थे। एसएसपी के सामने ही Rupesh की पत्नी ने उनके दावों को सीएम के पास झूठा कह दिया। सीएम से मिलकर घर पहुंचे Rupesh के भाई नंदेश्वर सिंह ने कहा कि Patna Police में यदि न्याय नहीं मिला तो सीबीआई की जांच कराने के लिए सीएम से फिर गुहार लगाएंगे, जरूरत पड़ी तो कोर्ट का दरवाजा भी खटखटाएंगे। इधर सीएम ने न्याय दिलाने का भरोसा दिया है। डीजीपी और एसएसपी ने भी कहा है कि मुख्य आरोपित पकड़ा जा चुका है, जांच जारी है, घटना में शामिल अपराधी किसी भी सूरत में बच नहीं पाएंगे। एसएसपी उपेंद्र शर्मा ने बताया कि सीएम से परिजनों की मुलाकात के दौरान मुझे भी बुलाया गया था। मैं छपरा जाकर मैनेजर की पत्नी समेत परिजनों से भी मिला था और उन्हें इस मामले में की गई कार्रवाई को लेकर जानकारी भी दी थी।
Patna Police के एसएसपी उपेंद्र शर्मा के दावे पर Rupesh के भाई ने साफ मना कर दिया और ये भी कहा कि रोड रेज में वह वारदात नहीं हुई। अपराधी के इस कबूलनामे पर यकीन नहीं है। रोड रेज से जुड़े Patna Police के पास कोई ठोस साक्ष्य नहीं है। इस घटना के पीछे कई साजिश रची गई है। मीडिया कर्मियों से उन्होंने ये भी कहा कि पकड़ा गया अपराधी ऋतुराज हत्यारा हो सकता है, लेकिन कहानी कुछ और हो सकती है, इसलिए उसकी गहन जांच की जानी चाहिए। हम आप तक तमाम अपडेट्स पहुंचाते रहेंगे। ऐसे ही अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहिए live bihar के साथ। धन्यवाद।
LIVE BIHar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।